ये जो आप देख रहे हो ये दैनिक जागरण है आज का। तो इसमें लिखा है कि आगामी तेरह अगस्त से प्रस्तावित है विश्वविद्यालय की परीक्षा। ये बता रहे हैं कि एक महीने में लगभग ये परीक्षा जो है ख़त्म हो जाएगी, जल्दी जल्दी करा लेंगे ये। एक दिन में तीन पालियों में परीक्षा होंगी। प्रोन्नत के विकल्प को परीक्षा समिति की बैठक तीस को, मतलब तीस तारीख को एक बैठक और होगी जिसमें फैसला होगा। और शासन ने फिर से जो है एक बार और रिपोर्ट उन्हें मांगी है। ये पूरी चीज़ मैं पढ़ के बताऊंगा, उससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं, जो कोरोना वायरस की इस टाइम की update है वो नया रिकॉर्ड बनाया है कोरोना वायरस ने। जो कल का जो आंकड़ा था वो पचास हज़ार पाँच सौ पच्चीस का था, जो कि बढ़ रहा है। पहले छत्तीस हज़ार के आसपास, छत्तीस हज़ार प्लस था बीस तारीख से, और फिर उनतालीस, पैंतालीस, अड़तालीस, अड़तालीस, अड़तालीस और पचास। ये जो ग्राफ है ये कुछ ऐसा है, तो जब तक ये ग्राफ बिल्कुल सीधा नहीं चलता कम से कम दस दिन और तब नीचे नहीं जाता, तब तक कुछ फैसला आना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि नया रिकॉर्ड आज बना लिया है तो थोड़ी दिक्कत है। Alok श्रीवास्तव जी और बत्तीस फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स ने पिटीशन फाइल करी है, तो दो केस ये चलेंगे, एक Alok श्रीवास्तव जी का चलेगा और बत्तीस फाइनल ईयर के स्टूडेंट है और आदित्य ठाकरे जी हैं लीडर ऑफ युवा सेना, ठीक है, तो इनका केस अलग चलेगा। तो आज सुप्रीम कोर्ट के दो जो हैं फैसले आने हैं, जो पक्ष में हो सकते हैं और पक्ष में नहीं हो सकते हैं, जो भी चीज़ होगी मैं आपको बताऊंगा। बाकी Alok श्रीवास्तव जी ने विश्वास दिलाया कि जो हम फैसला आएगा वो स्टूडेंट के पक्ष में आएगा, स्टूडेंट के हित में आएगा। इन्हें जो है परीक्षा जो है जो पोस्टपोन या फिर रद्द करनी पड़ेगी इस, इस टाइम की स्थिति को देखते हुए, ठीक है। तो अभी जो है न्यूज़पेपर की जो कटिंग है वो मैं आपको पढ़ के बता दूं। तो अब दो लाख बीस हज़ार परीक्षा अभ्यर्थी देंगे परीक्षा। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय और संबद्ध कॉलेजों में स्नातक और परास्नातक अंतिम वर्ष की परीक्षा तेरह अगस्त से प्रस्तावित है। अंतिम वर्ष में इस बार करीब दो लाख बीस हज़ार छात्र छात्राओं के परीक्षा में शामिल होने का अनुमान है। विश्वविद्यालय की ओर से परीक्षा को लेकर तैयारी की जा रही है। प्रोन्नत के विकल्प के लिए तीस को परीक्षा समिति की बैठक होगी। तीस तारीख को प्रोन्नत के लिए शायद इसीलिए बैठक उन्होंने बुलाई गई है क्योंकि जो दो केस हैं ये बड़े केस हैं, अगर इनमें जो भी फैसला है वो आज आ जाएगा, ठीक है। अगर तारीख कोई आगे दी भी जाती है तो एक या दो दिन की दी जाएगी, इससे आगे तारीख नहीं दी जाएगी क्योंकि जुलाई जुलाई में आपका सब कुछ ये क्लियर हो जाएगा। इसी वजह से उन्होंने तीस तारीख को एक बैठक और बिठा बुलाई है, ठीक है। शासन ने विश्वविद्यालय से परीक्षा कार्यक्रम और पूरी कार्य योजना भेजने को दोबारा से कहा है। ccs university ने बहुत पहले ही अपनी कार्य योजना बनाकर भेज दी है। विश्वविद्यालय ने तेरह अगस्त से चौदह सितंबर तक परीक्षा कार्यक्रम का बना लिया है। एक दिन में तीन पाले में परीक्षा कराई जाएगी। विश्वविद्यालय ने अभी दो सौ आठ परीक्षा केंद्र निर्धारित किए हैं, लेकिन कुछ और परीक्षा केंद्र भी बनाए जा सकते हैं। मतलब ये अभी जो है एकदम से मतलब फिक्स नहीं है, ये थोड़ा सा चेंज हो सकता है इसमें। कोविड को देखते हुए इस बार केवल स्नातक और परास्नातक अंतिम सेमेस्टर अंतिम वर्ष की परीक्षा होगी। इसलिए अगर आप फर्स्ट ईयर में हो, अगर ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में, तो आप प्रमोट हो चुके हो। लेकिन कब आएगा रिजल्ट वगैरह, जब फाइनल ईयर का क्लियर हो जाएगा ना, तब उसके बाद रिजल्ट आपको आएगा और जैसे आएगा वो सब बता दिया जाएगा। अगर फाइनल ईयर का फैसला ये आ गया कि आप भी प्रमोट हो, तो तीनों का एक गाइडलाइन निकाल दी जाएगी कि तीनों ही प्रमोट हैं और इस तरीके से ये होगा और तब जाके आपका रिजल्ट वगैरह देखने को मिल जाएगा। जो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर हैं और पोस्ट ग्रेजुएशन में जो फर्स्ट ईयर हैं या फिर सेमेस्टर वाले हैं वो बस इसी वजह से थोड़ा सा पेंडिंग में पड़े हुए हैं क्योंकि अभी थर्ड ईयर का फैसला आना बाकी है। स्नातक अंतिम वर्ष में अभी तक सौ बहुविकल्पीय प्रश्नों का उत्तर देना होता था। प्रश्नों की संख्या जो घटा के पैंतालीस पिछहत्तर कर दी गई है। समय दो घंटे से घटा के डेढ़ घंटे कर दिया गया है। इसी तरह तीन घंटे का जो प्रश्न पत्र था उसमें दो घंटे का टाइम दिया जाएगा आपको। विश्वविद्यालय परीक्षा शुरू होने से पहले इसे लेकर सभी कॉलेजों में सर्कुलर भी जारी करेगा। अभी कुछ भी जारी नहीं हुआ है, जो था फॉर्मेट बनाया गया है कि इतने तारीख से इतने तारीख तक पेपर होगा आपका, कैसे होगा उसका भी अभी कुछ नहीं बनाया है। प्रोन्नत के लिए भी चुनौती, तो अगर आपको प्रमोट करते हैं तो उसके लिए भी चुनौती इन्होंने बताया है। विश्वविद्यालय के सामने कोविड में जहां परीक्षा कराने को लेकर चुनौती बनी हुई है तो दूसरी ओर प्रोन्नत भी आसान नहीं होगा। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर अश्विनी कुमार ने बताया कि समिति की बैठक में प्रोन्नत के विकल्प बनाए जाएंगे। एमडी की परीक्षा छः अगस्त से उसका जो जो C C S university dot A C dot in पर स्कीम वगैरह डाल दी है उन्होंने कि छः अगस्त से परीक्षा होंगी। छः अगस्त से इनकी परीक्षा है, नौ अगस्त से आपकी बीएड एंट्रेंस exam है और मैं आपको बता रहा हूँ दोनों ही पोस्टपोन होंगे, आप देख लेना, क्योंकि इस टाइम पे ऐसे हालात नहीं है कि यहाँ आपकी परीक्षा कराई जाए और अगर परीक्षा हो भी गई तो बहुत सारे बच्चे एबसेंट रहेंगे। अगर स्थिति सब नॉर्मल रहती है तब भी बच्चे एबसेंट रह जाते हैं। अगर ऐसी स्थिति है तो लड़कियों को कौन ही घर से भेजेगा और लड़कों को कौन ही घर से भेजेगा। तो चलो और देखते हैं। मेडिकल काउंसिल के निर्देश पर छः अगस्त से दस दस अगस्त तक सुबह दस बजे दस से एक बजे इनकी परीक्षाएं होंगी। मेरठ मेडिकल कॉलेज में मेरठ मेडिकल कॉलेज के अलावा Saraswati institute Muzaffarnagar medical college के छात्रों की परीक्षा होगी। तो देखते हैं क्या होता है। जैसे जो update आएगी मैं बताऊंगा। ऐसा नहीं है कि मैं वीडियो नहीं डाल रहा हूं तो इसका मतलब मैं उस चीज़ पर नज़र नहीं रख रहा हूं, बस मैं इंतज़ार करता हूं कोई official update आए जिस जो आपके लायक हो। फालतू में क्यों मैं वीडियो बनाऊँ। तो ऐसा है, कोई भी update आएगी रात को नौ बजे वीडियो आपको मिल जाएगी। अगर हित में फैसला हुआ तो वीडियो मिल जाएगी, हित में फैसला नहीं हुआ तो वीडियो मिल जाएगी। दिन में शायद ही मैं जो आपके कमेंट का रिप्लाई ना करूं, लेकिन शाम को सारे जो कमेंट होंगे उनका रिप्लाई कर दूंगा। और आप जो है कमेंट में पूछ सकते हो मुझसे, जैसे ही मुझे दिन में भी टाइम मिलेगा मैं रिप्लाई आपको कर दूंगा। और Telegram Group पे आ जाओ, क्योंकि 15106 पे आप खुद से देख सकते हो कि कोर्ट में क्या फैसला चल रहा है। और जो लिंक वगैरह मैंने Telegram Group में डाल रखी है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम की लिंक है। जब उस टेलीग्राम पर लिंक पे जाओगे आप तो सबसे ऊपर टैप करोगे तो मतलब पिन कर रखा मैंने एक कमेंट, वहाँ पे आपको डायरी नंबर डालना है 15106 जो alok श्रीवास्तव जी की को जो पिटीशन फाइल करी है उसका है। आपको पता चल जाएगा जो हियरिंग है क्या क्या चल रहा है वहाँ पे, ठीक है, क्या पेंडिंग है, क्या चीज़ है, अगली सुनवाई कब होगी, जो भी चीज़ वहाँ पे होगी वो सारी चीज़ वहाँ पे दिखा देंगे। कितने लोग वहाँ पे मतलब alok श्रीवास्तव जी के साथ कितने लोग खड़े हुए हैं, सारी चीज़ आपको पता चल जाएगी। 15106 है और जो लिंक है मैं इसमें डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अपने टेलीग्राम की, टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहाँ पे आप कुछ पूछते हो तो मैं वहाँ पे जवाब दे देता हूँ और बच्चे खुद ही आपस में डिस्कशन करते हैं, ठीक है। तो फिर मिलते हैं शाम को नौ बजे। अगर कोई भी कैसी भी बात होगी तो शाम को नौ बजे मैं आपको बताऊँगा कैसी भी बात होगी, ठीक है।